हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel Brijesh kumar Edutech पर। तो साथियों, EMRS की तरफ से एक लिस्ट जारी की गई है जो कि काफ़ी सारे अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि इसमें कुछ आपसे डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं, कुछ आपसे यहाँ पर जानकारी मांगी गई है। क्या है वो डॉक्यूमेंट्स, क्या है वो जानकारी, आगे आपको बताने वाला हूँ, ऑफिशियल सीधे अपडेट दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पर क्या कुछ EMRS की तरफ से अपडेट निकाली गई है और इन सभी अभ्यर्थियों के लिए डेडलाइन दी गई है। जी हाँ दोस्तों, यह मांगा जरूर गया है, उसके साथ साथ में आपको यहाँ पर डेडलाइन भी दी गई है कि अगर इस डेट तक आप अपना कार्य कंप्लीट नहीं कर लेते हैं तो बाद में आपको पछताने के सिवाय और कुछ नहीं रहेगा। ठीक है, तो इसलिए आप इस चीज़ को सीरियसली लीजिएगा। आगे मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि क्या कुछ अपडेट है, कैसे आप यहाँ पर दे सकते हैं, डिटेल्स आपको बताऊँगा। बाकी चैनल पर अगर आप नए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि EMRS के रिगार्डिंग हर ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन तुरंत इसी चैनल के माध्यम से दी जाती है। और अगर आपका कोई भी प्रश्न, कोई भी डाउट, कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर जुड़कर भी हमसे सवाल पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल भी हमारा ज्वाइन कर लीजिए, कोई भी पीडीएफ फॉर्मेट में अपडेट होती है तो वहाँ पर प्रोवाइड करा दी जाती है। ठीक है, इन सब का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए हम देख लेते हैं कि क्या है EMRS की तरफ से वो जो अपडेट निकाली गई है और क्या वो अभ्यर्थियों की तरफ से जानकारी है जो कि मांगी गई है। साथियों, यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि ये जो लिस्ट है ये कल की डेट शाम को इसको जो है रिलीज़ किया गया है और इसमें साफ-साफ बताया गया है कि this is to, uh, this is with the reference to the attached list of candidates whose documents are pending. जिनके भी डॉक्यूमेंट्स पेंडिंग है, अभी तक पूरे सबमिट नहीं हो पाए हैं, उनके, उनके रिगार्डिंग में लिस्ट जारी की गई है। यहाँ पे बताया गया कि candidates are required to submit a self attested clear legible copy of documents as mentioned against their roll number in remarks column to following email address. माने कि आगे मैं आपको वो पीडीएफ वो लिस्ट दिखाने वाला हूँ कि जिसमें कैंडिडेट के नाम और रोल नंबर सब कुछ वहाँ पे बताया गया है। इस ईमेल आईडी पर आपको अपने ये डॉक्यूमेंट भेजने पड़ेंगे जो भी यहाँ पर आपसे मांगे गए हैं। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि please note that document send to any other email will not be accepted. इस, इस ईमेल के अलावा अगर आप दूसरे ईमेल पर इनको डॉक्यूमेंट्स भेजते हैं तो वो आप वो वहाँ पर जो है अलाउ नहीं किया जाएगा, वो मान्य नहीं किया जाएगा। Kindly refrain from making CC to any other email address. Candidate must mention a post selected for which he or has been and for an roll number in the subject line of the email. Subject line में आपको रोल नंबर और जो है आपका यहाँ पर पोस्ट आपका किसमें सिलेक्शन हुआ है वो आप चीज़ को यहाँ पे बतानी है। It is requested to send the documents by 18 मई 2024। ठीक है, ये आपकी डेडलाइन है। 18 मई 2024 तक हर हाल में आपको ये डॉक्यूमेंट्स भेज देने हैं। ये कौन से डॉक्यूमेंट हैं आपको भी बता देता हूँ, बाकी यहाँ पर देख लीजिए कि the document submitted after 18 May only shall not be considered, only shall not be considered valid. ठीक है ना, उसके बाद में अगर आप भेजोगे तो वो फिर वैलिड नहीं माना जाएगा। रोल नंबर यहाँ पर बताया गया है, जो भी अभ्यर्थी का जो रोल नंबर होगा वहाँ से यहाँ से अपना चेकआउट कर सकता है। और documents required to be submitted, तो ये आपके यहाँ पर रोल नंबर दिए गए हैं और उसके आगे बताया गया है कौन से डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर सबमिट करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर ओबीसी सर्टिफिकेट, वैसे मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये आप अगर पूरी लिस्ट देखेंगे देखेंगे तो आपको इसमें देखने को मिलेगा कि ओबीसी के जो भी अभ्यर्थी हैं, साथ ही साथ में जो ईडब्ल्यूएस के साथी हैं, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के सभी अभ्यर्थियों को यहाँ पर अपने अपने यहाँ पर उनके डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं। ओबीसी का सर्टिफिकेट, साथ ही साथ में जो ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थी हैं उनका ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट मांगा गया है। यहाँ पर आपको मैं नीचे दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट इश्यूड आफ्टर ये सब, ठीक है। तो इन सभी लोगों को अपने ये डॉक्यूमेंट सबमिट करने की ज़रूरत है 18 मई तक, भूलिएगा मत, इसको ध्यान से कर लीजिएगा। बाकी हम मिलते हैं दूसरी वीडियो में, नई वीडियो में, नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। चैनल से आप जुड़ जाइएगा। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।